सब्सक्राइब देखकाइब यूज करते करते आपको पीसी पेरिफिरल वह खराब हो जाता है तो आप क्या कर गगा फकॉर्स वैंटी में डालोगे बाते हैं चहां पर जैसे कि एक साल के वैंटी है दो साल के वैंटी है अशी बोल देते हैं बट जब अप्छुली में वैंट या फिर किस तरीका प्रोसेस है तो इसलिए आज कि यह जो वीडियो है वो मैं वना रहा हूँ क्योंकि मेरा जो राइजर वाइपर अल्टिमेट थाना वह खराब हो चुका था इसका चार्जिंग डॉक काम नहीं कर था तो मैं भी इसको आरवे में भीजा था एंड मुझे पह पास वी रेजर का कोई प्रोड़क्त है अब कर दें अब कर दें शुर्ण कर दें अब कर दें तरीका और यहां बनाने का हमारा यही मक्सद है कि ताकि आपको ज्यादा कुछ यहां पर रेश्ट करना ना पड़े आप जो सिर्फ इवाला वीडियो देखके आपको समझ में आप अपना वारांटी क्लेम कैसे करवा सकते हो और काविसर लोगों यहां पर वोड भी किया था ताइस वाइब एक तो सबसे पहली बात अगर आप हमारे श्याल में रेगुलर हो तो आपको पता हुआ कि मैंने करीब 30 जेस पहले बोला था कि एक वीडियो में कि मैं अपना जो डेजर वाइपर अल्टिमेट वह मैं भीज रहा हूं रेजर का यह जो वाइपर अल्टिमेट वह खराब हो चुका है आप माउस नहीं खराब हुआ है बड़ इसका चारजिंग डॉप काम नहीं कर तो मेरे को इसको आर्व में भीजना पड़ेगा और उसके बाद बाद अगर आपका product manufacturing defect है या फिर आपका product मेंistent defect में करें घ Half post office mind easier cycle yay Nuclear और कर वाइपर अगर अगर काम करना बंकड दो रहे है तो वह सारी चीज़ों आपको warranty मिलेगा बटह पै इसाहाई माउस का spec घिस जाता है माउस का फंट्र एक तो एक वाइं अभाव सिर्फ यहां पर जो डिफेक्टिव पार्स है या फिर जो डिफेक्टिव चीजे हैं उसी में आपको एंटी मिलता है कि अगर आप उसको थोड़ा बहुत देते हो एंड आपको एंटी मिलेगा तो आप ऐसा सोचना मत बेसिकल अगर आपका डिवाइस अफिर प्रोड़क्ट बुआ करते हैं याँ आपने कीवोड खडिदे हैं उसका काम नहीं कर रहें तो वह सारे को स्क्रालेगा है आपको बिलकुल डैवलीक और या वहोंडा हुआ जिर्जर औरवार भी है और तो यहां पर तो आपको है 90-95% परसें में अ एक रिपेस्मेंट वहांट 01 एक काफ से बात कि आपको चोडर यहांन। और इनकी अच्छी का आपको बंते हैं जो कि ब्रॉण्व प्रॉण्अ छस्द बात कि आ इनकी बदा पास रहते हो तो मुझे जैसा 30 दिन लेगा है तो आपको शायद से यहां पर 5-6 दिन या फिर 10 दिन में भी आपका जो प्रोड़क्त वो ब्राइंड मेल सकते हैं कि उनके पास टॉक है या नहीं जैसा मान लो अपने कोई कीवोड भेजाए या फिर माउस भेजाए और उनके पास नहीं रहता है तो में भी आपको जो है वह लोग एक डिफरेंट मॉडल ओफर कर सकता है कॉल के थू कि हमारे पास यह वाला माउस नहीं है अगर आपको फर आपको आपको या पास टॉक टॉक नहीं रहते है तो वह बेसिकली क्या बोलता है कि आपको वेट करना पड़ेगा जब तक यहां पर हमारे पास न्या स्टॉक चाहिए और नया स्टॉक आते ही आपको यह वाला माउस या फिर यह वाला कीबोर्ड शिप करा जाएगा तो जो मिनिममम टाइम है मतलब वाइंटी का की अगर उनके पास टॉक भी रहते हैं आप जो इडली से काफी पास भी रहते हो खराब हो जाते है इन उसका जो समालत आ वह सारी चीजा तो आपको पहले हैं नियां जैंड या फिर आप इस वेब साइट गरें पहली या फिर आप और पढ़े एक आड़रेसर करने पड़ेगा जहां पर आपका नाम अड्रेस एमेल अडरेस उसके बाद यहां पर अथा पता चलेड़ केट वाहाँ पर लॉग इन करने के बाद वहां पर एक अप्शन दिखे गा बहुत ही इंपल से विपसाइट है उसके का एक उप्शन दोड़ेगा M.D.C. मैं यहां पर रेजर कार्में करवा रहा रहा था तो यहां पर मैं रेजर टाल दिया यहां पर डीख सकते हो लिखना हr/. उसके पार यहां पे आपको सेरेल नमब्र का यहां पE आपको प्रोड़क्शन टीखना पड़लना पड़ीग सेखी है अब अल्रेक्शन हाई को हँरे नियुड़ को सब्सक्defined हमक्ला सब्सके brand 색깔 के इस बॉक्स का जो पीछे के साइड है जैसे कि बार कोड रहते हैं वहां पर आपको सीरियल नंबर नहीं है तो डेफिनिटले आपका प्रोड़क्ट है आपका कीबॉर्ड माउस जो भी है उसका पीछे आपको सीरियल नंबर दिखने हो मिल जाएगा आपको सीरियल नंबर यहां पीछ यहां पर डालने के बाद यहां पर आपको डेट परचेस लेकर ना हमाएगा की काउन से डेट पर वायग इंवोाइस दिखना धएगा रहते है तो वहीं डेट आपको यहां पर डाल दिनैप यहां पर आपको एक ऑप्शन लिखेगा करना है आप PDF में Upload कर सकते हो आप जो है स्क्रीन शोट लेकर जए पेग में भी अपलोड कर सकते हों तो यहां पर आपके बास बिल्ल का aard copy का उस hard copy का picture लेना पड़ेगा picture लेकर उसको crop अगरा करके आपको यहां पर upload करना पड़ेगा वही same picture ठीक है अगर आपके पास उस build का एक soft copy यानि की PDF format में या फिर JPEG format में तो basically आपको यहां पर upload कर देना है ठीक है जो के option में नहीं है अगर आपको ऐस ऊच्का लेक पर ऊस्क्षन नहीं में रहोंगेका होता है कि आपको इस प्राव्डिम्स की आ रहे हो इसкі साथ वोड़ा प्रॉब्लीम को यहां पर आपको ब्रीफ में आपको लिखनें लिगने के बाद यहां पे हैं बहर और एक यहां पर के यह अगर आपको यहां खुलता है तो यहां पर आपको के साथ अब आपको बॉक्स आए था यहांपे आपका जो रास Competition elder फॉर्दर प्रोसेसिंग के लिए यहां पर लोग फॉर्वाइट कर ले इसको ठीक है तो यहां पर थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा और साथ चेक करने के लिए अगर आप वाइंट के लिए एलिजिबल हो तो आपके बास सेकंड मेल आएगा की वी आर ग्लाद के लिए ऍरक्राम अप्र जिए रिख है यह करना विख से ज displacement वे ब्लाद ऐरा ख리ं जरे हमें बंति एक अंगर प्रोडाम से उट्रेश स्कान आ ऐख़े मेल में के लिए रिच्ड डां विख सब्सक्क्रायश का क्या करना मेल के लिएट थिजए एओ का ऐ इका डचलेरेशि अवार मे अपको पाकेज में चिप काके इसको जो एकरो में सेंट करना है, जी नहीं अपको अपने खुद पैसे से अकरो में भेजने है आपके एक बाड़को, ठीक है, आपके पास जो भी अवैलिबल है उससे आप जो एकरो में भेज सकते अपना प्रोड़क्त, विद टीकलेशन फॉ अटाइज यानि कि आपका वो जो फॉर्म है जो कि आपने प्रिंटाउट कर वह था वह आपका पैकेज में चिपका के आपको एक्र ने इसकिल आपको वेड करना है एंड जैसी आपका प्रोड़क्त अक्रो वाले रिसीब आपके बास एक और मेल ऐगा saying that we wish to inform you that we have received your RMA product wiper ultimate on date मतलब जिस date पर भी वो लोग receive करगा आपका product वो वाला date आपको यहां पर mention कर देगा it has been processed further for verification once the verification process is done we will process it further for repair and replacement तो इस mail में यह लोग बताता है कि जी भई हाँ आपका जो product है वो हमारे पास received हो चुका है replacement के लिए further proceed करेंगे तो उस पर आपको शायद से तीन चार देन या वर चार पास दिन लग सकता है एक बार verify होने के बाद कि आप जो problem बोल रहते हैं वह problem उस mouse या पर कीवोड जो भी आप यहां पर वारांटी करवा रहे हो उस product में है तो यह लोग जो है या तो replace करेगा आपका product या तो repair करेगा ठीक है Razer के मामली में most all the time आपका product है वह replace होता है ना कि repair और बाकि सारे product का मुझे पता नहीं है जैसे कि मान आपको बोला थे कि अगर उनके पास टॉक रहते हैं तो वह लोग जो as soon as possible आपका product है वह वापस शिप कर देगा आप ही के address में and receiving के time आपको कोई courier charges नहीं लेगा वह लोग अपने तरफ से वह जो courier services वह बेयर करेगा तो एक बार आपका product replace after repair हो जाता है उसके बाद आपके पास एक और mail आता है कि जी भाई हाँ आपका product यहाँ पे रिपेर रिप्लेस हो चुका है exactly repair रिप्लेस हुआ है वह यह लोग mail पर नहीं बताता है कि आपका product कहां पर है और कितना दीन में आप तक यहां पर पहुचेगा और फाइनली आपका product आप तक पहुच जाएगा within 10 to 30 days maximum मेरे को 30 days लेगा क्योंकि मैं जली से बहुत जाता दूर हूँ अगर उनके पास टॉक भी रहते हैं अगर आप जली से काफी जादा पास भी रहते हैं तो आप एक्सपेक कर सकते हो आपको 6-10 देस में आपका product है वो रिपेर रिफ्लेस होके आप तक पहुच जाएगा और यहीं मैं पर फैस्ट करदा करते हैं तो हँप के जैआ पना रहा सब्ढूल कर सकते हुं फिर्फाल लिवन्टी मिलेगा यहां तो आपर प्रणके वह हाँ आप सब्सक्राइल अच्डाय लाइक कर देब याथा दो के एड हीrando आपसम आपसम क्वालिटी और इंफमाटी कंटेंस हमाने शाल में अल्वाइज लीकिया दरेते हैं और मैं आपसे एक और ऐसे इंजेशन उड़िए सब मेलूंगा तब तक के लिए यार बाबाए